हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे ही होंगे। तो हमारा ये चल रहा है Animal Kingdom का एक फुल सीरीज, ठीक है। तो Animal Kingdom का पूरा प्लेलिस्ट मेरा चैनल में है, तो आप जाकर वो देख सकते हैं। पूरा पहले वीडियो से, पूरा इंट्रोडक्शन से लेकर पूरा एडवांस लेवल फाइलम लाइक कड़ाटा वहां तक पूरा पढ़ा चुका हूं। एक एक फाइलम को अच्छे तरीके से समझा रहा हूं। अगर तुमको Animal Kingdom को लेकर डर है तो पहले मेरे इंट्रोडक्शन वीडियो देख लो। इंट्रोडक्शन वीडियो दो तीन है शायद, उसको देखने बाद हर एक फाइलम को एक एक बार देख लो, तुम्हारा डर खत्म हो जाए। देखो ये Animal Kingdom ना तुमको इजी लगेगा अगर तुम कॉन्सेप्ट समझ जाओगे और दो चार बार रिवाइज कर लोगे और जितना हो सके उतना क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस कर लोगे। क्योंकि ये देखो आज पढ़ोगे कल भूलोगे, ये चैप्टर वैसे ही है, ठीक है। मगर ऐसे नहीं कि अंधे के तरह रट्टे मारे, कुछ समझ के रट्टे मारेंगे, ठीक है। बायोलॉजी ऐसे नहीं कि तुमको पूरा आंख बंद करके मतलब लाइन बाय लाइन पूरा रट्टा मारना है। समझो पहले चीजों को समझो, देन रट्टा मारो, ठीक है। तो अभी तक हमने पढ़ चुके हैं phylum Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, तुम्हारा एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलुस्का। आज हम पढ़ेंगे echinodermata, देन पढ़ेंगे हेमिकॉर्डेटा, देन कॉर्डेटा। वो दो चैप्टर, दो चैप्टर में तुम्हारा दो, दो चार वीडियो में तुम्हारा Animal Kingdom पूरा खत्म, ठीक है। तो जैसे कि हर वीडियो में मैं बोलता हूं कि every phylum has their peculiar characteristics, मतलब देखे होंगे कि कुछ कुछ फाइलम में वो होते हैं सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन का होता है, कुछ फाइलम में टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन, कुछ फाइलम में ऑर्गन, कुछ फाइलम में ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन, कुछ में तुम्हारा डिप्लोब्लास्टिक दिखाई दे रहा होगा, कुछ में ट्रिप्लोब्लास्टिक दिखाई दे रहा होगा, कुछ में बॉडी सिमेट्री तुम्हारा बायलैटरल दिखाई दे रहा होगा, कुछ में रेडियल दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। ये सब उन सब का एक एक पिकुलियर कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। तो phylum Echinodermata, these are exclusively marine, exclusively marine, समुद्र के पानी में पाया जाते हैं इन सब, ठीक है। Then they have spine, spine, spine like structure in their body. उनके पीठ में, अगर पीठ में क्या पूरा होल बॉडी में देखोगे कुछ ऐसे स्पाइन स्पाइन निकला होगा कांटे के जैसे, जो कि ये कांटा है जिसमें जो कि तुम्हारा कैल्शियम में बना हुआ है। देखो जो भी हार्ड पार्टिकल है ना, जैसे तुमको मोलुस्का में बताया था उसका सेल जो होता है कैल्शियम में बना है, इनका स्पाइन, ठीक है, कांटा ये भी कैल्शियम में बना है। तुम्हारा दांत वो भी कैल्शियम में बना है। देखो जितने भी हार्ड पार्ट होता है ना, बोन वगैरह जो भी है, कैल्शियम में बना होता है, मोस्टली कैल्शियम में बना होता है। So these are known as calcareous ossicles. So these are known as, calcium में बना है तो these are known as cal calcareous ossicles. Ossicles मतलब क्या ना, टाइनी बोन, छोटा छोटा बोन, जैसे कि तुम्हारे ईयर में होता है मेलियस, इंसस, स्टेपियस, ठीक है, स्टेपियस तुम्हारा स्मॉलेस्ट बोन होता है, ठीक है। देन इसको भी बोलते हैं, हम बोल सकते हैं एंडोस्केलिटन। क्या बोल सकते हैं? एंडोस्केलिटन। देन हम फाइलम पोरीफेरा में क्या पढ़े थे कि they have water canal system, water canal system in phylum Porifera. सबसे प्यारा सबसे दुलारा है हमारा फाइलम पोरीफेरा। तो फाइलम पोरीफेरा में वाटर कैनाल सिस्टम दिखाया गया, गया था, मगर तुम्हारा यहाँ पर वाटर वास्कुलर सिस्टम दिखाई देता है, वास्कुलर सिस्टम दिखाई देता है। इसमें मतलब मिक्स मत करना, echinodermata में तुम्हारा एकाइनो लिख देता हूँ, वास्कुलर सिस्टम दिखाई देता है। देखो कैनाल सी, सी, अ, अल्फाबेट में सी पहले आता है तो ये पहले फाइलम में आएगा पोरीफेरा में, भी, भी बाद में आता है तो ये बाद में फा-, बाद का फाइलम आएगा echinodermata में, ठीक है, ये ट्रिक था। देन ये क्या होता है ना, ये जो उनका वास्कुलर, वाटर वास्कुलर सिस्टम होता है, ये क्या करते हैं ना, हेल्प करता है echinodermata का लोकोमोशन में, locomotion, capture food, vascular system क्या क्या हेल्प करता है, कैप्चरिंग फूड, खाना पकड़ने के लिए, ट्रांसपोर्ट गैसेस, ठीक है, सब होता है, ट्रांसपोर्ट गैसेस जिसको बोल सकते हैं रेस्पिरेशन, तो इनका सब होता है वाटर वास्कुलर सिस्टम के through. Then they have unique character like other phylum, so they shows which type of level of organization, organ system, organ system level of organization. तुमको बोला था मैं प्लाटीहेलमिन्थस के बाद तुम्हारा जो अपर फाइलम आएगा उन सभी में ऑर्गन सिस्टम दिखाई देगा, ठीक है। देन तुमको बोला था कि आसिलमिन्थस होता है तुम्हारे सीडोसिल में ढोंग करता है कि मेरे पास भाई सीलम है मगर नहीं होता है। आसिलम के बाद सॉरी आसेलमिन्थस के बाद तुम्हारे जो अपर फाइलम आते हैं, एडवांस फाइलम आते हैं, लाइक तुम्हारा Annelida, Arthropoda, Mollusca, echinodermata, Hemichordata, Chordata, इन सभी में तुम्हारा सिलोमेट दिखाया जाता है, मतलब उनमें सिलोम पाया जाता है। मगर बिफोर आसेलमिन्थस लाइक सिलेंटेरेटा, टीनोफोरा, इन सभी में सिलोम दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो ये हमारा echinodermata में सिलोम दिखाई देता है, तो इसको बोल सकते हैं coelomate, coelomate organism. Then they shows both symmetry, bilateral and radial, and radial. जब लार्वल स्टेज में होंगे तब बाइलेटरल सिमेट्री शोज करेंगे, लार्वल, लार्वा स्टेज में होंगे बाइलेटरल शोज करेंगे। जब एडल्ट हो जाएँगे तब रेडियल सिमेट्री शोज करेंगे। रेडियल मतलब क्या, एक बॉल ले लो, ठीक है, फुटबॉल, इसको यहाँ से काटो तो दो हिस्सों में बढ़ जाएगा, यहाँ से काटो दो हिस्सों में बढ़ जाएगा, यहाँ से काटो दो हिस्सों में बढ़, बढ़ जाएगा। मगर ये ह्यूमन पकड़ लो, ठीक है, तुम यहाँ से काटोगे दो हिस्सों में बटेगा क्या? नहीं ना, उसका लेग पार्ट अलग रहेगा, उसका हेड पार्ट अलग रहेगा। हॉरिजॉन्टली काटोगे दो हिस्सों में बट जाएगा क्या? नहीं, बस एक ही प्लेन ऐसा ही है, यहाँ से अगर काटोगे तो दो हिस्सों में डिवाइड हो पाएगा, एक ही ऐसा प्लेन होता है और कुछ भी प्लेन नहीं। मगर यहाँ पे जाओ, जिस कोई भी प्लेन सेंटर के थ्रू पास कर पाते हो वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा। तो रेडियल हमारा कौन कौन दिखाई देता है रेडियल सिमेट्री ना, Coelenterata, Ctenophora and adult echinodermata, इन सभी में रेडियल सिमेट्री दिखाई देता है। एडल्ट echinodermata ये एक्सेप्शन है। बाइलेटरल प्लाटीहेलमिन्थस के बाद जो भी आया है, मतलब टीनोफोरा के बाद तुम्हारा जो भी आया है वो बाइलेटरल शोज करता है। और पोरीफेरा तुम्हारा आसिमेट्री होता है, वहाँ जहाँ से भी काटो तो उसको काट नहीं पाओगे, इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं कर पाओगे, उनका बॉडी से पूरा इरेगुलर होता है, ठीक है। देन तुमको बोला था क्या ना, प्लाटीहेलमिन्थस के बाद जो भी तुम्हारा फाइलम आएगा वो किस टाइप का सोर्स करेगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक, मतलब उनके पास क्या क्या होगा, तीन जर्म लेयर होगा, ठीक है, that is ectoderm, mesoderm and endoderm, ठीक है। Then they have complete digestive system और alimentary canal, they have complete alimentary canal is complete, means इनकम्प्लीट मीन्स मतलब जो ऑर्गेनिज्म इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनल होता है, मतलब उनका माउथ एंड एनस एक ही होता है, मतलब जिस मुंह में खाते हैं उस मुंह से छोड़ते भी हैं, ठीक है। मगर हम ह्यूमन जहां से खाते हैं वहां से क्या निकालते हैं क्या? नहीं ना, हमारा अलग है, एनस अलग है, ठीक है, माउथ अलग है, एनस अलग है, यहाँ से खाते हैं और दूसरी तरफ से निकालते हैं, ठीक है। इस टाइप का ऑर्गेनिज्म को बोलते हैं एलिमेंट्री कैनल, उनका कंप्लीट है, ठीक है। तो इनका भी दो ओपनिंग होता है, दो ओपनिंग होता है, एक होता है माउथ, दूसरा होता है एनस, हमारे जैसे। मगर क्या इसमें डिफरेंस कि उल्टा होता है। हमारा ऊपर के पार्ट क्या है, माउथ है, इनका ऊपर के पार्ट रहेगा एनस, अपर पार्ट में रहेगा एनस डोर्सल, ठीक है। लोअर पार्ट में इनका रहेगा, लोअर वेंट्रल पार्ट में रहेगा इनका माउथ। हमारे से जस्ट उल्टा है, हमारा ऊपर पार्ट में है क्या माउथ, नीचे में है एनस, उनका मगर उल्टा है, एनस रहेगा ऊपर के part, upper dorsal, lower ventral में रहेगा तुम्हारा माउथ, ठीक है। Then sexes are different, sexes are different मतलब सेक्सेस आर डिफरेंट, ऐसे ही NCERT में लिखा गया है, सेक्सेस आर डिफरेंट मतलब दे आर यूनिसेल, यूनिसेक्सुअल, मतलब एक यूनि मतलब एक, सेक्सुअल मतलब एक इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल में एक टाइप का सेक्स ऑर्गन मिलेगा, आइदर मेल और फीमेल, ठीक है। इसको भी बोल सकते हैं डायोसियस, ठीक है। Then they shows reproduction, sexual reproduction, sexual reproduction भी इनमें दिखा देता है, ठीक है। एंड डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है यहाँ पर, यहाँ पर सॉरी सॉरी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मतलब इनका एडल्ट होने में ये डायरेक्ट ऐसे नहीं जाएंगे। डायरेक्ट डेवलपमेंट में मतलब स्पर्म, स्पर्म एग मिला, जाइगोट बॉल हो गया, उसमें मोरुला, देन ब्लास्टुला, गैस्टुला, देन ऐसे होकर पूरा बच्चा, बच्चे से एडल्ट। मगर इनमें से क्या होगा ना, ये indirect development through larval stage के थ्रू गति करेंगे, लार्वल स्टेज ये है। तो जो भी ऑर्गेनिज्म लार्वल स्टेज के थ्रू एडल्ट स्टेज में जाता है उनको बोलते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, उन टाइप का डेवलपमेंट को बोलते हैं दे शोज इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। तो आज के लिए echinodermata इतना ही। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे फाइलम हेमिकॉर्डेटा, देन होगा कॉर्डेटा। कॉर्डेटा में थोड़ा कॉर्डेटा लंबा होगा, शायद कॉर्डेटा का 4-5 वीडियो होगा। देन Animal Kingdom पूरा तुम्हारा खत्म। देन तुमको पढ़ाऊंगा, तुमको सिखाऊंगा कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि तुमको Animal Kingdom याद रखने में हेल्प करेगा। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।